हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत करता हूँ एक बार फिर से खुशहाल के परिवार में। दोस्तों, आज हम जानेंगे इस वीडियो में मेंथा की फसल में मोथा खरपतवार को कैसे नष्ट करें, यानी चौड़ी पत्ती के जो खरपतवार हैं, जैसे सरसों जमाई है, मोथा बहुत ज़्यादा है, बथुआ कुछ जमाई है, ऐसे जो खरपतवार हैं अगर मेंथा में उगे हैं तो उन्हें कैसे जो है हम ख़त्म करें और फसल पर भी जो है कोई प्रभाव ना पड़े। तो हम जानेंगे इसमें उन दवा, उस दवा के बारे में जो मोथा को ख़त्म कर देगी और आपकी मेंथा की फसल में कोई भी जो है समस्या नहीं होगी। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद है, वीडियो को लाइक कर लीजिए। फेसबुक, Instagram को भी फॉलो करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से फॉलो कर सकते हैं। और दवा के ऑर्डर अगर करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन लिंक है, वहां से दवा का भी ऑर्डर कर आप घर मंगवा सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, मेंथा हमें पता है कि तेल के लिए जो है उत्पादन किया जाता है मेंथा का। मेंथा अपने बाराबंकी में और उत्तर काफ़ी जो है ठीक ठाक इसके जो है उत्पादन होता है। इसमें क्या होता है, चौड़ी पत्ती खरपतवार मोथा जो है उग, उग जाता है, जिससे क्या होता है फसल चल नहीं पाती और पूरा खेत जो है मोथा भर लेता है। चौड़ी पत्ती और सकरी पत्ती दोनों खरपतवार जम जाते हैं। मैं इसमें चौड़ी पत्ती और सकरी पत्ती दोनों की जानकारियाँ दूंगा आपको। तो चौड़ी पत्ती का अगर खरपतवार आपकी फसल में उग आया है तो उसके लिए आपको दवाएं कई आती हैं मार्केट में, लेकिन आपने इसका यूज़ करिए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मैंने यूज़ कर, मैंने यूज़ करा, मैं यूज़ कराया हूँ और करा रहा हूँ, काफ़ी ठीक ठाक आपको रिजल्ट देख लीजिए, मतलब ऐसे यूज़ हो रहा है। तो इसका कितना मात्रा लेना है आपको, तो इसकी मात्रा आपको लेना है कितना, पाँच सौ एम एल का पूरा एक सल्फोसल्फुरान का डब्बा आता है, साढ़े तेरह ग्राम का उसमें जो है सल्फोसल्फुरान होता है और पाँच सौ एम एल उसमें जो है सर्फेक्टेंट होता है। तो आपको पाँच सौ एम एल का जो डिब्बा आता है, यानी साढ़े तेरह ग्राम को एक एकड़ में आपको प्रयोग करना है। कोई नुकसान नहीं होगा, अच्छा रिजल्ट हो देता है। और थोड़ा सा इसका जो है क्या पत्तियाँ पीली अगर पड़ जाती हैं तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको इसको क्या करना है, तो जैसे अगला पानी लगाते हैं तो उसमें थोड़ा माइक्रो न्यूट्रन का प्रयोग कर दीजिए या सल्फर प्रयोग कर दीजिए, फसल जो पीला बाढ़ रुक गई है और पीला पड़ गया वो सही हो जाएगा। तो ये मोथा, बथुआ, सरसों अगर जो है ये सभी जो है मतलब खरपतवार इस दवा से नष्ट हो जाएंगे। अब अगली बात करते हैं मैं, जैसे कि आपके फसल में सकरी पत्ती के खरपतवार उगाए हैं तो उसके लिए आप एडामा कंपनी का एजिल दवा आता है, ये वाली दवा एजिल आती है, इसका आपको प्रयोग करना है। तो जैसे आपके धान है और ये क्या कहते हैं, और दो दो, दो चार तरह के जो खरपतवार उग जाते हैं तो वो सभी जो है उससे नष्ट हो जाएँगे। मात्रा कितना लेना है तो पचास एमएल प्रति पंद्रह लीटर पानी में घोलकर आपको प्रयोग करना है। आपको इतना अगर प्रयोग कर दिए तो आपकी जो चौड़ी सक्रिय पत्ती की समस्या है वो भी नष्ट मतलब जो है ख़त्म हो जाएगी। धान आपका विशेषकर जो है नष्ट हो जाएगा। और जो मोथा है इसकी आपने सल्फोसल्फुरान का प्रयोग कर दिया तो नष्ट हो जाएगा। तो इस तरह आप जो है खरपतवारों को अपने नष्ट करते हैं। वीडियो में दी गई जानकारी अगर पसंद आए, कुछ और जानना चाहते हैं तो वीडियो में डिस्क्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आपको जो हम जानकारी देने का प्रयास ज़रूर करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।